कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे। बच्चों, आज हम Class V का चैप्टर 14 पढ़ेंगे, बाघ आया उस रात। बाघ पता है ना किसे कहते हैं? वो इधर से निकला उधर चला गया, वो आँखें फैलाकर बतला रहा था, हाँ बाबा बाघ आया उस रात, आप रात को बाहर ना निकलो, जाने कब बाघ फिर से आ जाए। हाँ वो ही, वो ही जो उस झरने के पास रहता है। तो ये एक स्टोरी है, बाघ के ऊपर है। बच्चा कह रहा है कि वो इधर से आया था और उधर चला गया, आँखें फैलाकर बता रहा था कि हाँ बाबा, बच्चा बता रहा था कि हाँ बाबा बाघ उस रात को आया था, आप रात को बाहर निकला मत करो, ठीक है, नहीं तो पता नहीं कहाँ से बाघ आ जाए। और वह उस झरने के पास रहता है। वहाँ अपन दिन के वक्त गए थे ना एक रोज, बाघ उधर ही तो रहता है बाबा, उसके दो बच्चे हैं। वो बता रहा है, बच्चा बता रहा है अपने बाबा को कि हम आ, दिन के वक्त वहाँ गए थे और बाघ उधर ही रहता है। बाबा उसके दो बच्चे हैं। बाघिन सारा दिन पहरा देती है, बाघ या तो सोता है या बच्चों से खेलता है। और जो उसकी बाघिन है ना, वो सारा दिन, यानी कि बाघ की वाइफ है ना, वो सारा दिन पहरा देती है, रखवाली करती है। और बाघ क्या करता है? बाघ या तो सोता है या अपने बच्चों के साथ खेलता है। दूसरा बालक बोला, बाघ कहीं काम नहीं करता, ना किसी दफ्तर में ना कॉलेज में। छोटू बोला, स्कूल में भी नहीं। पाँच साला बेटू ने हमें फिर से आगाह किया, अब रात को बाहर होकर बाथरूम ना जाना। तो दूसरा बच्चा क्या बोलता है? दूसरा बच्चा बोलता है कि बाघ कहीं भी काम नहीं करता, ना तो दफ्तर जाता है ना कॉलेज में जाता है। और तो छोटू बोला, यानी कि दूसरा बच्चा बोला, स्कूल में भी नहीं। पाँच साल बेटू ने हमें फिर से आगाह किया। तो छोटे से बच्चे ने, पाँच साल के छोटे से बच्चे ने हमें फिर से सावधान किया कि अब रात को बाहर होकर बाथरूम ना जाना, कि बाथरूम आपको नहीं जाना है रात को। तो कैसी लगी आपको पोयम? I hope पसंद आई होगी। इसको आप अच्छे से रीड करना and stay home, stay safe. Bye.